हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे capacitor का थर्ड एंड लास्ट टाइप जो कि था cylindrical capacitor. तो हम देखते हैं कि cylindrical capacitor क्या होता है, उसको हम फिगर से समझते हैं। तो जो cylindrical capacitor है वो ऐसा कुछ दिखता है। इसमें दो सिलेंडर होते हैं जिसमें एक कॉमन एक्सिस होती है, एक इनर सिलेंडर होता है, एक आउटर सिलेंडर होता है। दोनों की रेडियस है, छोटे वाले ही सिलेंडर मतलब कि जो इनर वाला सिलेंडर है उसकी रेडियस ए होगी और जो आउटर वाला सिलेंडर है उसकी रेडियस बी होगी। और जो दोनों सिलेंडर होंगे वो हॉलो सिलेंडर होंगे, मतलब कि उनके अंदर में कुछ मटेरियल नहीं भरा होगा, वो खोखले होंगे, दोनों खाली होंगे। तो जो बड़ा वाला सिलेंडर है उसके अंदर में एक छोटा वाला सिलेंडर हम रखेंगे और दोनों की जो एक्सिस होगी वो कॉमन होंगी, मतलब कि हम जो रेडियस काउंट करेंगे वो सेम एक्सिस से करेंगे। तो जब हम ये सिलेंडर जो है अंदर वाला जो कि ए सिलेंडर है उसको जब हम पॉजिटिव चार्ज देंगे तो जो सिलेंडर बी है उसके सरफेस पे, इनर वाले सरफेस पे निगेटिव चार्ज इंड्यूस होना शुरू हो जाएंगे और जो बाहर वाला सरफेस है उस पर पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए जो सिलेंडर बी है हम उसकी अर्थिंग कर देंगे और जो दोनों सिलेंडर होंगे उन दोनों के बीच में हम एक डाई इलेक्ट्रिक मीडियम को फिल कर देंगे क्योंकि दोनों हॉलो सिलेंडर्स हैं। तो जो सिलेंडर बी है वो बड़ा है तो उसकी रेडियस भी बड़ी होगी और जो सिलेंडर ए है उसकी रेडियस छोटी होगी क्योंकि वो सिलेंडर भी छोटा है। तो हम दोनों सिलेंडर के बीच में एक पॉइंट पी कंसीडर करेंगे जो कि जिसका जो डिस्टेंस होगा सिलेंडर की एक्सिस से वो डिस्टेंस are हो जाएगा। तो पॉइंट पी का डिस्टेंस सिलेंडर की एक्सिस से आर हो जाएगा। तो electric field intensity point P पे हो जाएगी E is equals to one by two pi epsilon naught K into lambda by R. तो ये जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला है ये हम chapter 1 में जब हमने एप्लीकेशंस ऑफ गॉस थ्योरम पढ़ा था उसके फर्स्ट एप्लीकेशन में ये फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं कि इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकाली जाती है। यहाँ पे हम वो फॉर्मूला इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे हमने सिलेंडर इमेजिन किया था और यहाँ पे हमारे पास cylindrical capacitor ही है, तो इसलिए ये फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई होगा E is equals to one by two pi epsilon naught K into lambda by R. जो लैम्डा है वो लीनियर चार्ज डेंसिटी है। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ए और बी के बीच में, मतलब कि सिलेंडर ए और सिलेंडर बी के बीच में, तो हमने पोटेंशियल की डेफिनेशन पढ़ी है कि हमें पॉइंट बी से पॉइंट ए पे किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को लाने के लिए जितना काम करना पड़ा वही electric potential हो जाएगा। तो V is equals to हो जाएगा इंटीग्रेशन कर देंगे हम बी टू ए, क्योंकि हमें जो सिलेंडर बी है वहाँ से हमें सिलेंडर ए पे लेके जाना है, तो हम सिलेंडर बी की रेडियस कंसीडर करेंगे और सिलेंडर ए की रेडियस कंसीडर करेंगे। और यहाँ पे जो निगेटिव चार्ज है वो ये दिखा रहा है कि, कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है वो आउटवर्ड होगी और जो डिस्प्लेसमेंट हमें करना है वो इनवर्ड होगी। तो जो पोटेंशियल हो जाएगा वो हो जाएगा V is equals to integration करेंगे हम E इंटू डी आर। हमने relation between potential difference and intensity of electric field पढ़ा था, जो जिसमें हमने ये फॉर्मूला डिराइव किया था V is equals to E into D R. वहाँ पे था E is equals to minus D V by D X, तो D V is equals to E into D X. तो यहाँ पे हमने V is equals to integration of B to A E into D R. या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि वर्क डन जो है, वर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो जो डी आर है वो छोटा सा डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा और ई जो है वो एक फोर्स हो जाएगा, क्योंकि जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका फॉर्मूला होता है E is equals to F upon Q. तो जब हम किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को पॉइंट बी से सिलेंडर बी से सिलेंडर ए पे लेके जाएंगे तो जो फोर्स होगा और इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इक्वल हो जाएगी, क्योंकि यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि हमने यूनिट पॉजिटिव चार्ज कंसीडर किया है। तो V is equals to integration of E D R हो जाएगा। ये जो लिमिट्स हैं हम पॉइंट बी से, मतलब कि सिलेंडर बी से सिलेंडर ए पे हम यूनिट पॉजिटिव चार्ज को लेके जा रहे हैं, तो हम रेडियस ले लेंगे बड़े वाले सिलेंडर की मतलब बी की और छोटे वाले सिलेंडर की मतलब कि ए की। और यहाँ पे जो निगेटिव साइन है वो हमें ये दिखा रहा है कि जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन इधर की तरफ होगी, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है ये पॉजिटिव टू निगेटिव होता है, तो पॉजिटिव से निगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। और जो हमें यूनिट पॉजिटिव चार्ज का डिस्प्लेसमेंट करवाना है वो बी टू ए है, तो बी टू ए इधर की तरफ हो जाएगा और पॉजिटिव टू निगेटिव इधर की तरफ हो जाएगा, तो दोनों की डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट है, इसलिए यहाँ पे निगेटिव साइन आएगा। V is equals to हो जाएगा यहाँ पे माइनस, और ई की जो हमने वैल्यू निकाली थी ये one by two pi epsilon naught K into lambda by R, उसको हम यहाँ पे पुट कर देंगे और इंटू में डी आर वैसे ही रहेगा, तो जो minus lambda upon two pi epsilon naught K constant आ जाएगा और इंटीग्रेशन हो जाएगा B to A D R upon R. तो डी आर अपॉन आर मतलब कि वन अपॉन आर का जो इंटीग्रेशन होता है वो लॉग आर होता है और बेस ई हो जाएगा, तो minus lambda upon two pi epsilon naught K log base E R और लिमिट्स जो होगी वो बी टू ए होगी।
तो minus lambda upon two pi epsilon naught K, जब हम अपर लिमिट और लोअर लिमिट की वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा log base E A minus log base E B. तो V is equals to lambda by two pi epsilon naught K log, log E of B upon A. यहाँ, यहाँ पे log base E A minus log base E B था। जब हम इसमें से माइनस को कॉमन लेंगे तो log base E B minus log base E A हो जाएगा, तो माइनस और माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा, मतलब कि दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ हो जाएगा log base E of B minus log base E of A, तो हो जाएगा log base E of B upon A, क्योंकि बी माइनस ए हुआ तो बी अपॉन ए हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर वन। तो जो capacitance का फॉर्मूला होता है वो हमें पता है कि C is equals to Q by V होता है। तो जो हमने वी की वैल्यू फाइंड की उसको हम यहाँ पुट कर देंगे, जो कि थी lambda upon two pi epsilon naught K into log E of B upon A. यहाँ पे जो capacitance है capacitor का वो पर यूनिट लेंथ जो है वो सी है। तो पर यूनिट लेंथ के लिए जो capacitance की यूनिट होती है वो तो फैरेड होती है। यहाँ पे पर मीटर इसलिए आया क्योंकि हम पर यूनिट लेंथ की बात कर रहे हैं। तो सी की जो यूनिट हो जाएगी इस कंडीशन में वो हो जाएगी फैरेड पर मीटर। तो लैम्डा से लैम्डा कैंसिल हो जाएगा और C is equals to two pi epsilon naught के ऊपर आ जाएगा और अपॉन में log base E of B upon A हो जाएगा। तो C is equals to two pi epsilon naught के अपॉन हमें बेस ई को बेस टेन में चेंज करना है तो हमें टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का इंटू करना पड़ेगा। तो two point three zero three into log base ten B upon A, तो लॉग बेस ई जो है वो लॉग बेस टेन में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे कोई डायइलेक्ट्रिक मीडियम प्रेजेंट नहीं है, एयर प्रेजेंट है, तो हम K is equals to one put कर देंगे। तो C is equals to two pi epsilon naught upon log base E B upon A farad per metre हो जाएगा। तो हमारा फाइनल derivation आ जाएगा C is equals to two pi epsilon naught upon, यहाँ पे हमने बेस ई को बेस टेन में चेंज किया तो अपॉन में two point three zero three into ten into log base ten B upon A. अगर हमें capacitance की वैल्यू बढ़ानी है तो उसके लिए क्या-क्या फैक्टर्स होंगे वो देखते हैं। जो दोनों सिलेंडर्स होंगे उन दोनों की लेंथ ज़्यादा होनी चाहिए और जो दोनों सिलेंडर्स हैं उन दोनों की रेडियस इक्वल होनी चाहिए और डायइलेक्ट्रिक मीडियम जो है वो दोनों सिलेंडर्स के बीच में होना चाहिए। तो इससे क्या होगा कि जो capacitance है वो हमें उसकी ज़्यादा वैल्यू मिलेगी और, और cylindrical capacitor का capacitance हमें ज़्यादा मिलेगा। Thank you.